जैहिंद आज के खास वीडियो में एक होमियोपेथिक दवा लेट्रिस एस्पाई काटा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसके बारे में हम विश्त्रीत चर्चा करेंगे लेट्रिस एस्पाई काटा आप देख सकते हैं पर यहाँ पर जो चिन्द लगाया गया है लेट्रिस एस्पाई काटा एक बहुत महत्पून दवा है आज कर लोगों को बहुत ज़्यादा सुजन होने लगा है पर सुच जाता है और सरीर में बहुत ज़्यादा सुजन आ जात है तो आप लेकिन यह बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं और हमने जब इसका प्रयोग किया था तो इसका रिजल्ट बहुत बेहतरीन आया एक बच्चा जो था वो करीब उसको 5-6 साल की उम्र थी और उसका पैर बहुँ ज़्यादा सुजा हुआ था और उसमें इतने ज़्यादे सुजन आ गये थे देखने के बाद आश्चर लग रहा था कि इतने से छोटे बच्चे का पाउं इतना ज़्यादा क्यो तभी इसका पैर सुजा हुआ है रोगी के माता पिता द्वारा यह बताया गया कि मारभात खा लेता है इसलिए इसका पैर सुजाता है केला खा लेता है इसलिए पैर सुजाता है तो हमने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है मारभात तो सैक्रों लोग खाते हैं बरी सौक से खाते हैं यह मारभात खाने से बच्चे का पर नहीं सुझेगा किला भी खाने से नहीं सुझेगा इसका सुजन का कुछ ना कुछ खास करण है आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डक्टर सुभुष चंसिंग को जीएस एंपी क्लिनिक और नीव चैनल के अंतरगर हमने फेरम फोस बाइकेमिक का एक बाइकेमिक दवा आता है फेरम फोस हमारे पास है वो कभी आप देख लीजिएगा फेरम फोस आसानी से मिल जाता है बाइकेमिक दवा हमने थिरी एक्स में चार टेवलेट दिन में तीन बार दिया था और यह लेटिस पाइकाटा जो की पानी को निकालने में बहुत महसूर है शरीर से आपको कोई सुजन है तो आपको जरूर परियोग करके देखनी चाहिए हमने इस दवा का तो पूरे बिमारी को खतम कर दिया था फर्स्ट वाले दवा से पता नहीं हमें उसमें क्या दिये थे ओ ठीक नहीं हुआ था दूसरे बार वाले दवा से एकदम कारगर हुआ और एक ही वीट में उसका पूरा पाउंग का जो सुजन था ओ अगदम खतम हो गया हमें लगा कि जर जाज कराए भी जाता तो बहुत जादे पैसा लगता और होमियोपैथी का कोई साइट डिफेक्ट होता नहीं है इसलिए हमने कहा कि फर्तम बार दावा दिया जाए यदि ठीक हो जाए तो अची बात है नहीं तो इसे जाज के लिए आगे आपको भेजा जाएगा रेफर कर दिया जाएगा लेकिन हमने उसे प्रात्मिक उप्चार के तौर पहीं दिया था और इसे उसका पुरा बिमारी कम्प्लीट हो गया तो आप इसे इसकी गुन से आप फैदाल उठाईए आप लिएटिस स्पाइकाटा आप देख सकते हैं स्क्रीन पर बिभीन प्रकार के पु सफलता नहीं मिलती है होमियोपैथिक में सुजन हटाने के लिए आपको एपिस एपोसाइनम का खुब लोग परियोग करता है और एपोसाइनम जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत कारगर है उसके बाद यदि वो काम नहीं करता है उस कंडिशन में आप लेटिस स्पाइकाट को जुरूब परियोग कीजिए हमने भी बहुत जाद परियोग हमने नहीं किया है लेकि जिस बच्चे में हमने देखा था सुजन पर का सुजन था एक ही पाउं उसका काफी सुजा हुआ था देखने से गंभीर और डर जैसा लगता था लगता था कोई भेयंकर बिमारी हो लिया है तो फेरंफोस और लियर्टिस स्पाइकाटा के एक ही बार के परियोग से बिल्कुल भीमारी खतम हो गया था आप इसके बारे में और आप अध्यान कीजिए और इसका खुब परियोग कीजिए और देखिए और कॉमेंट सेक्षन में जाकर यदि इस दावा से कभी भविष में फाइदा हो जाए तो जरूर इसके बारे में आप बर्णन कीजिए सुजन में आप इसका जुरूर परियोग कीजिए और भी कई तरह के सुजन में भी इसका परियोग कर सकते हैं ऐसे हमने यहां पर जो लिखा हुआ है उसके बारे में हम थोरा सा बता देते हैं डक्टर टीसी टंकन ने एक लेख में लिखा एक यह दवा जल संचय जलोदर शरीर के विभिन अंगों में पानी पढ़ याने में अम्रित तुल है एक रोगी को यह दवा देने से दूसरे दिन डेठ गयलन यानि 6 सेर मुत्र आया या बहुत प्रभवसाली मुत्र नी सारक पस सुल सक्त पेट दर्द पेट फुल जाने में यह चमतकारी गुन प्रकट करती है जब यह क्रीत तिली बढ़ जने कारण रोगी के पेट और अंगों में पानी पैदा हो गया है या ब्रिक ठीक से काम ना करने के कारण जलोदर हो गया है तो यह रामबान सीध होती है आप पेट के रोग के वज़ा से या किर्णी के रोग के वज़ा से सभी तरह के यदि आप कोई औरवन फेलियर है उसके द्वारा यह आपको इदि शरीर में सुजन है इसका जरूर परयोग कीजिए लेटिस स्पाइकाटा और इसके बारे में विश्तित अध्यान कीजिए जहां मिले जनकारी इसका पूरा आप लिजिये और लेटिस काटा के बारे में और भी जनकारी हम लेकर आएंगे अब हमने इसे हमें भी माइड से उतर गया था लेकिंव हमें अचानक एक पत्रिका में देखने को मिला था लेटिश Commerce कर्टा नाम की दवा हमने हमें याद कि आज से आठ साल पहले एक बच्चे का हमने पाउं के सुजन को खत्म कर दिया था और वह भी एक ही बार में और यह राइटर भी इसके इसमें जो कुछ चिकिसक के अनभव होते हैं उन्होंने सेर किया है कि किड्नी के चलते या लिभर के चलते पेट के चलते इस्पिलीन के किसी भी कारण से सरीर में सुजन है आपको तो इसका सिवन करानी चाहिए और बहुत ज्यादे मात्रा में पानी को सरीर से निकालता है मैं आसा करता हूं कि आज के वीडियो आप लोग काफी पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक से और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलेंगे किसी और विश्वास के साथ मैं आपके लिए यूट्यूब चैनल से मततकाल हमें इजाजयत दीजिए ऐसे मेरे चैनल को देखते रहिए और लाब उठाते रहिए